हेलो फ्रेंट्स, वेल्कम तो माई चैनल आज हम बात करेंगे मेथी के बारे मेथी से होने वाले पारे में और इसका उप्योग किस प्रकार करना है यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो मिलेगी तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको महत्पूल जानकारी मिल सकें और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें ताकि वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुचें दोस्तो मेथी दाना में अनेक प्रकार के औशदी गुड़ पाये जाते हैं गुड़ों से भरपूर होने के कारण ये हमारी सेहत के लिए बहुत फायदमन होती है मेथी दानों का इस्तिमाल हम लोग मसालों के रूप में और घरिल और शदी के रूप में करते हैं मेथी की पत्यों का इस्तिमाल सबजी और साग के रूप में हम करते हैं इसके सेवन करने से अनेक समस्याओं में लाब मिलता है तो चलिए आपको बताते हैं इससे होने वाले फायदों के बारे में मेथी का सेवन तोचा के लिए, बालों के लिए, मदूमे के लिए, कॉलिस्ट्रोल को कम करने के लिए, स्वास्त हिर्दे के लिए, कबज के लिए, सर्दी से बचने और जोडों के दर्द में राहत दिलाने के लिए फाइदिमन है इसके सेवन की हम बात करें तो आप मेथी का सेवन, मसाले, सबजी और अशधी के रूप में कर सकते हैं नेमित मात्रा में इसका सेवन करने से आपको निश्चीत लाब मिलेगा आप मेथी के लड़ू बना कर भी खा सकते हैं दोस्तों मेथी की तासीर गर्म होती है इसलिए मेथी दाना को रात में पानी में भिगो कर आधे से एक चम्मच आधे गलास पानी में आप रग दीजिए सुबह खाली पेट इन दानों को आप चबा कर खाईए और फिर इसका पानी पी लीजिए इस तरह सेवन करने से मेथी की गुणों का आपको अधिक्तम लाब मिलेगा दोस्तों जैसा कि आपको पहले बताया है कि मेथी की तासीर गर्म होती है इसका सेवन करने से पहले आप अपने डॉक्टर से सलहा जरूर ले लें दोस्तों आपने जाना की मेथी हमारी सेहत के लिए कितनी फायदे मंद है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सबस्क्राइब करें और शेयर करें बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें धन्यवाद